नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। संजय राउत के ED द्वारा हिरासत में लिए जाने के बाद किरीट सोमैया ने ट्वीट करके अपना एक छोटा सा वीडियो साझा किया, जिसमें उन्होंने कहा कि माफिया पुलिस कमिश्नर संजय पांडे के बाद अब माफिया नेता संजय राउत पुलिस की गिरफ्त में है। गोरेगांव patra chawl 1200 करोड़ रुपए का घोटाला, पात्रा नए गांव 2000 करोड़ का घोटाला, अलीबाग में जमीन, दादर और Mumbai में फ्लैट्स, विदेश प्रवास और दुबई में संजय राउत किससे मिलने थे। ये सब चीजें जब बाहर आएगी तो मुझे विश्वास है कि आर्थर रोड जेल में नवाब मलिक के पड़ोसी बनने का सम्मान संजय राउत को मिलेगा। और उन्होंने कैप्शन में लिखा, नवाब मलिक के पड़ोसी बनेंगे संजय राउत। वहीं BJP नेता मोहित काम्बोज ने भी ट्वीट कर लिखा, सलीम जावेद का मिलन हो गया। आपको बता दें कि नवाब मलिक की तरह ही संजय राउत का ही अभी हाल जो है वो बेहाल होता नजर आ रहा है। आज सुबह ही संजय राउत के घर पर ED द्वारा दबिश दी गई। ED लगातार जो है वहां पर उनसे कई घंटों तक पूछताछ भी करती रही। तकरीबन 9 घंटे तक पूछताछ की गई और उसके बाद अब जो है संजय राउत को हिरासत में ले लिया गया है। ED के एक्शन से ठीक पहले आपको बता दें कि uddhav thackeray का बयान नोट किया गया, इसमें Maharashtra के पूर्व मुख्यमंत्री uddhav thackeray ये कहते नजर आए थे कि संजय राउत को ED गिरफ्तार कर लेगी, आशंका जताई थी। और देखिए संजय राउत को ED ने अपनी हिरासत में ले लिया है। बता दें कि संजय राउत और नवाब मलिक में काफी ज्यादा सिमिलैरिटीज देखने के लिए मिली। जिस तरीके से नवाब मलिक बिना किसी सबूत के, बिना किसी, अ, जो है जांच पड़ताल के किसी पर भी आरोप लगाते थे, रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, बड़ी-बड़ी बातें करते थे, कीचड़ उछालते रहे और आखिरकार आप देख सकते हैं कि नवाब मलिक आज के वक्त में आर्थर जेल रोड में अपनी जिंदगी जो है काट रहे हैं। जमानत के लिए भी कई बार कोशिश की लेकिन बाहर नहीं निकल पाए, तो नवाब मलिक अब जेल की सलाखों के पीछे हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखें संजय राउत, तो संजय राउत भी इसी तरीके से बेबुनियाद आरोप लगाना, एक के बाद एक पीसी करना, उस पीसी का कोई मतलब नहीं बनना, आ, जो है, आ, किरीट सोमैया के ऊपर भी आरोप लगाना, बेबुनियाद आरोप लगाना, कई सारे जो इस तरीके से नवाब मलिक के ऊपर एक के बाद एक मानहानि के मामले दर्ज हुए थे, उसी तरीके से संजय राउत के ऊपर भी किरीट सोमैया की पत्नी द्वारा एक के बाद एक कई बार मानहानि का मुकदमा जो है किया गया। तो संजय राउत और नवाब मलिक दोनों ही काफी बड़बोले थे, दोनों को ही लाउड स्पीकर कहा जाता था। सुबह उठते ही मीडिया में बने रहने के लिए एक बयान देना इनके तरफ से अनिवार्य हो चुका था। दोनों ही बयानबाजी करने की वजह से ही सुर्खियों में बने रहते थे और इसी वजह से नवाब मलिक जो है उनके काले कारनामे सामने आ गए और उसके बाद जो है उनको अब जेल की हवा खानी पड़ रही है।
जब उन्हें जेल ले जाया गया था उस वक्त भी उन्होंने हाथ हवा में लहराते हुए ये कहा था कि वो लड़ेंगे और जीतेंगे। और आज संजय राउत को भी जब ले जाया जा रहा था तो संजय राउत ने भी हवा में हाथ लहराए और यही कहा कि वो लड़ेंगे और जीतेंगे। साथ ही साथ संजय राउत की तरफ से एक के बाद एक ट्वीट भी किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि मैं बाला साहब ठाकरे की कसम खा के कहता हूं कि मैंने कभी भी कोई घोटाला नहीं किया है। उन्होंने कहा कि मैं मरते दम तक जो है Shiv sena में ही रहूंगा, Shiv sena नहीं छोड़ूंगा। मेरे खिलाफ झूठी कार्रवाई की गई है, झूठे केस बनाए गए हैं, झूठे जो सारी चीजें हैं, झूठे आरोप लगाए गए हैं, सब कुछ मेरे खिलाफ जो है झूठ के ऊपर बेस करके बनाया गया है, सब कुछ झूठ के ऊपर ही बनाया गया है और ये झूठ के बिसात पर मुझे फंसाया जा रहा है। और इस तरीके से नवाब मलिक ने भी ED द्वारा अपने ऊपर की गई कार्रवाई को गलत बताया था, लेकिन इसके बावजूद आज नवाब मलिक जेल में है और संजय राउत जल्द ही जेल की तरफ रुख कर सकते हैं क्योंकि ED ने उन्हें हिरासत में ले लिया है। अभी भी पात्रा चौल से जुड़े कई सारे सवालों का सामना संजय राउत को करना पड़ेगा। नौ घंटे की पूछताछ में कई सारे जो चीजें हैं वो देखने के लिए मिली। इस बीच ये भी खबर आई कि संजय राउत के फोन को ED द्वारा जब्त कर लिया गया है। इसके बाद फिर खबर आई कि संजय राउत को हिरासत में भी लिया जा सकता है और इसके बाद आखिरकार ये खबर आई कि संजय राउत को हिरासत में ED द्वारा ले लिया गया। एक हजार चौंतीस करोड़ रुपए से जुड़ा हुआ पात्रा चौल भूमि घोटाला मामला था जिसमें चौल का जो काम है उसका नवनिर्माण कराने का काम सौंपा गया था, जिसमें संजय राउत भी इन्वॉल्व थे, लेकिन वहां पर न लोगों को जो है वहां पर चौल का ना डेवलपमेंट रीडेवलपमेंट नहीं कराया गया और उन लोगों को जिन्हें प्रॉमिस किया गया था उन्हें घर भी नहीं दिया गया, बल्कि चौल की जमीन को कई सारे बिल्डर्स को मनमाने दाम में बेच दिया गया। इसको उजागर करने वाले खुद किरीट सोमैया ही थे और इसी वजह से जैसे यह खबर सामने आई कि संजय राउत के खिलाफ ED द्वारा कार्रवाई की गई, वैसे ही किरीट सोमैया ने ट्वीट पर एक के बाद एक ट्वीट करके अपनी खुशी जाहिर की और बताया कि किस तरीके से संजय राउत का पर्दा फाश हो चुका है। जो मोहित काम्बोज है उन्होंने भी यही कहा था कि जल्द ही जो है संजय राउत जो है सलीम और जावेद का जो मिलन है वो हो जाएगा और ऐसा ही देखने के लिए मिला। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो Maharashtra में जो सत्ता परिवर्तन हुआ उसके बाद BJP तत्कालीन maha vikas aghadi सरकार के कथित घोटाले को लेकर आक्रामक हो गई। BJP नेता किरीट सोमैया ने यह भी आरोप लगाया कि मलाड वेस्ट में विधायक और तत्कालीन ठाकरे सरकार के मंत्री आलम शेख तत्कालीन सरकार के पर्यावरण विभाग और Mumbai महानगर पालिका में मिली भगत से नियम तोड़कर मलाड के मढ़ इलाके में भू माफिया को फायदा पहुंचाया गया और समुद्र किनारे की जमीन पर अवैध फिल्म स्टूडियो बनाने की इजाजत दी गई। Mumbai के उपनगर में बसा मलाड का जो है मढ़ इलाका फिल्मी शूटिंग, फिल्मी टीवी सीरियल स्टूडियो और पुराने अभिनेताओं के बंगले के लिए मशहूर है। समुद्र किनारे बसे मढ़ इलाके में महज 20 फुट की जमीन की के जमीन भी करोड़ों की कीमत की है। इस इलाके में सैकड़ों फिल्म स्टूडियो है जहां म्यूजिक वीडियो, फिल्म और टीवी सीरीज की शूटिंग होती है।
भाजपा नेता किरीट सोमैया ने आरोप लगाया कि इस इलाके में कोरोना लॉकडाउन के दौरान दर्जनों अवैध फिल्म स्टूडियो बनाए गए। किरीट सोमैया का आरोप है कि फर्जी दस्तावेज के आधार पर सीआरजेड यानी नो डेवलपमेंट जोन में नियमों को तोड़कर अवैध फिल्म स्टूडियो बनाए गए, अवैध निर्माण कार्य किए गए। इन फिल्म स्टूडियो को अस्थायी बनाया गया और जुलाई 2021 के बाद तोड़ने की बात कही गई। हालांकि झूठे दस्तावेज के आधार पर स्टूडियो अभी भी मौजूद है और शूटिंग चल रही है। सोमैया का आरोप है कि सैकड़ों करोड़ों का भ्रष्टाचार तत्कालीन Maharashtra की महाविकास अघाड़ी सरकार के कार्यकाल के दौरान हुआ। साल 2021 में मढ़ इलाके में फर्जी दस्तावेज के आधार पर विकास प्रतिबंधित जोन पे दर्जनों फिल्म स्टूडियो बनाए गए। किरीट सोमैया का आरोप है कि स्थानीय विधायक, पर्यावरण विभाग और Mumbai महानगर पालिका से मिली भगत के छह छह महीने के लिए अस्थायी स्टूडियो और फिल्म सेट बनाने की इजाजत दी गई और ये इजाजत फरवरी 2021 में दी गई, जिसकी वैधता जुलाई 2021 तक थी। आरोप के मुताबिक सीआरजेड क्षेत्र में होने से समुद्री लहरें भी स्टूडियो से टकराती हैं, जबकि बीएमसी ने फर्जी दस्तावेज के आधार पर स्टूडियो को कायम रखने की इजाजत दी। सोमैया ने बताया कि उन्होंने सांसद गोपाल शेट्टी ने इस करोड़ों के भ्रष्टाचार की शिकायत पर्यावरण विभाग, Mumbai पुलिस और ED से कर कानूनी कार्रवाई की मांग की। किरीट सोमैया ने असलम शेख पर बेहद गंभीर आरोप लगाए और उन्होंने जो है पूर्व मंत्री असलम शेख का पक्ष जानने की जब कोशिश की गई तो उनका पक्ष अभी तक जो है सामने नहीं आया कि जिस तरीके से किरीट सोमैया उन पर आरोप लगा रहे हैं उस पर ये क्या कहना चाहेंगे। तो आपको बता दें किरीट सोमैया बहुत ही ज़्यादा निर्भीक एक नेता है जो कि ज़्यादातर Maharashtra के घोटालों को उजागर करने में काफ़ी अहम रोल निभा चुके हैं। किरीट सोमैया कई सारे घोटाले जो है उजागर कर चुके हैं। संजय राउत के खिलाफ कई सारे घोटालों को उजागर कर चुके हैं। महाविकास अघाड़ी के अंदर कई सारे नेता, मंत्री, विधायकों के घोटालों को उजागर कर चुके हैं और इसीलिए दो बार उन पर जानलेवा हमला भी, भी किया गया, जिसकी तस्वीरें और सोशल मीडिया पर और जो पिक्चर्स है वायरल हुए थे, किस तरीके से किरीट सोमैया को चोटिल भी किया गया था। इसके बावजूद किरीट सोमैया रुके नहीं, थमे नहीं और लगातार जो है Maharashtra के महाविकास अघाड़ी सरकार के जो भी घोटाले हैं उसे उजागर करते गए। आखिरकार आप देख सकते हैं संजय राउत को ED ने हिरासत में ले लिया है और इसे लेकर उनके तरफ से कहा भी गया है कि जल्द नवाब मलिक के पड़ोसी संजय राउत को बनाया जा सकता है। ऐसे में ये पूरा मामला आपको बड़े विस्तार से हमने बताया कि पूरा मुद्दा क्या था और अब इस पूरे मामले पर आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।